यूपी चुनाव खत्म होते ही बीएसपी सुप्रीमो मायावती ने उठाया बड़ा कदम, भाई और भतीजों को दी बहुत बड़ी ज़िम्मेदारी। दोस्तों, यूपी विधानसभा चुनाव के खत्म होते ही बीएसपी सुप्रीमो मायावती ने बड़ा कदम उठाया है। मायावती के इस कदम के बाद से ये सुगबुगाहट हो रही है कि बहन जी ने अचानक यह कदम क्यों उठाया। चर्चा यह हो रही है कि यूपी चुनाव में मायावती को अपनी पार्टी के लिए बहुत कुछ हासिल होता नहीं दिख रहा है। ऐसे में वो अब 2024 में होने वाले लोकसभा चुनाव की तैयारी में जुट गई है। तो चलिए आपको बताते हैं कि मायावती ने क्या कदम उठाया है। मायावती ने बीएसपी के ढांचे में बड़ा बदलाव किया है। उन्होंने अपने भाई आनंद कुमार और भतीजे आकाश आनंद को बड़ी ज़िम्मेदारी दी है। पहले बीएसपी में कई कोऑर्डिनेटर थे, इन सबको हटाकर अब आकाश आनंद को ही मायावती ने कोऑर्डिनेटर बनाया है। रामजी गौतम को इस पद से हटा दिया है। इसके अलावा बीएसपी के महासचिवों की संख्या भी बढ़ाकर पाँच की जगह छह कर दी है। बीएसपी की दो दिन तक चली राष्ट्रीय कोर कमेटी की बैठक में मायावती ने इस कदम की जानकारी दी। मायावती ने बीएसपी को देश के सभी राज्यों के हिसाब से सात सेक्टर में बांटा है और हर सेक्टर का ही अलग प्रभारी बनाया है। यह प्रभारी मायावती को सीधे रिपोर्ट करेंगे। अपने भतीजे आकाश को मायावती ने राष्ट्रीय स्तर पर पार्टी के सामने चुनौतियों पर नजर रखने के लिए कहा है। मायावती खुद राष्ट्रीय अध्यक्ष है, उनके भाई आनंद कुमार राष्ट्रीय उपाध्यक्ष बनाए गए हैं। इसके अलावा सतीश चंद्र मिश्रा, अशोक सिद्धार्थ, आर एल मित्तल, मेवालाल गौतम, आर श्रीधर और मुनकाद अली राष्ट्रीय महासचिव होंगे। वहीं रामजी गौतम, अशोक सिद्धार्थ, धर्मवीर अशोक, रणधीर सिंह बेनीवाल, सुबोध कुमार और लालजी महेंद्रगर को मायावती ने अलग अलग राज्यों का प्रभार सौंपा है। ऐसे में दोस्तों, आपका बीएसपी में हुए इस बदलाव पर क्या कहना है, कमेंट सेक्शन में जरूर बताएँ। साथ ही वीडियो को लाइक और शेयर जरूर करें। धन्यवाद।